Hello everyone, this is your friend Sabiha. Welcome back to our channel Stairs to Excellence, जहाँ पे आपको B.Ed से रिलेटेड हर एक वीडियोस मिलेगी। आज हम इस सेशन में डिस्कस करने वाले हैं Lecture Cum Demonstration Method, जो कि एक पढ़ाने का तरीका है, एक मेथड है, मेथड ऑफ टीचिंग है। ठीक है, B.Ed में हम बहुत सारे ऐसे मेथड डिस्कस करेंगे जो कि हमको हेल्प करेगा कि बच्चों को पढ़ाना कैसा है, उनकी लर्निंग को बेस्ट कैसे करते रहना है, कौन-कौन सी अब अलग-अलग मेथड हम यूज़ कर सकते हैं अपने क्लासरूम में, ठीक है, क्लासरूम को इंटरैक्टिव बनाने के लिए। तो उनमें से एक मेथड आज हम जो डिस्कस करने वाले हैं वो है Lecture Cum Demonstration Method. तो ऐसी बेनिफिशियल वीडियो के साथ जुड़े रहने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और वीडियो पसंद आता है तो एंड में लाइक ज़रूर कीजिए। तो आज का सेशन शुरू करते हैं। So basically Lecture Cum Demonstration Method is a combination of two methods. First is lecture method and second is demonstration method. अगर हम ये दोनों मेथड्स को मिला दें और अपने क्लासरूम में प्रेजेंट करें और यूज़ करें तो वो होगा Lecture Cum Demonstration Method. ठीक है, अब सबसे पहले हम क्लियर कर लेते हैं ये दोनों मेथड्स को, lecture method को एंड Demonstration Method को। अब lecture method वो होता है जहाँ पे टीचर का मेजर रोल होता है और लर्नर का और स्टूडेंट का हमारे माइनर रोल होता है। ये मेथड को हम हायर क्लास में ज़्यादा यूज़ करते हैं क्योंकि वहाँ पे सिलेबस बहुत ही वास्ट होता है, बहुत ही ज़्यादा होता है। तो सिलेबस को कवर करने के लिए हम ये मेथड यूज़ करते हैं क्योंकि हम उनको हर एक टॉपिक में डेमो नहीं दे सकते, इससे हमारा सिलेबस कवर नहीं होगा ऑन टाइम। तो इसलिए ये मेथड को हम हायर क्लास में यूज़ करते हैं। बहुत ज़्यादा ऐसा होता है कि ये मेथड बहुत ही बोरिंग हो जाता है, तो बोरिंग ना हो तो टीचर को चाहिए कि वो कुछ इंटरेस्टिंग टूल यूज़ करे, जैसे कि वो अच्छे कुछ इलस्ट्रेशन दे सकती है, एग्जाम्पल कुछ अच्छे शेयर कर सकती है जिससे ये मेथड बोरिंग ना हो, कुछ अच्छे एक्सपीरियंस शेयर कर सकती है अपने या फिर स्टूडेंट के ही। तो इससे क्या होगा, ये मेथड बच्चों को बोर नहीं करेगा। सेकेंड, अब सेकेंड है Demonstration Method. डेमो का मतलब ही होता है टू शो, डेमोन्स्ट्रेट का मतलब क्या होता है, टू शो, मतलब कुछ दिखाना। क्या दिखाना, जो भी हम टॉपिक पढ़ाने जा रहे हैं उससे रिलेटेड कुछ ऑब्जेक्ट्स बच्चों को दिखाना ताकि उनको ज़्यादा अच्छे से समझ आए, वो होता है Demonstration Method. ठीक है, अब ये दोनों का अगर हम कंबाइन कर दे तो वो मेथड जो निकल के आता है वो होता है Lecture Cum Demonstration Method. और ये मेथड बहुत ही हेल्पफुल है, बहुत ही अच्छा रिजल्ट चाहिए अगर हमको तो हमें चाहिए ये दोनों मेथड को हम कंबाइन करके स्टूडेंट के सामने प्रेजेंट करें। ये टीचर सेंटर्ड मेथड होता है, यहाँ पर जो है रियल ऑब्जेक्ट्स टीचर यूज़ करती है डेमो देने के लिए और साथ ही साथ एक्सप्लेनेशन भी टीचर देते रहती है जो भी चीज़ वो समझा रही है उससे रिलेटेड। ठीक है, अब हम Lecture cum Demonstration method के फीचर्स की तरफ बढ़ते हैं। इसके कुछ फीचर्स देख लेते हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स देख लेते हैं कि इसमें क्या खासियत है अगर हम इस मेथड को अपने क्लासरूम में यूज़ करते हैं तो। सबसे पहले आप ये पिक्चर देखिए जो डिस्प्ले हुई है स्क्रीन पर। यहाँ पर एक टीचर है जो experiment एक्सप्लेन कर रहे हैं कुछ अपने स्टूडेंट के सामने, ठीक है। तो यहाँ पर वो क्या कर रहे हैं, experiment जो एक्सप्लेन कर रहे हैं वो डेमो हो गया और साथ ही साथ स्पीच भी डिलीवर कर रहे हैं, स्पीच भी दे रहे हैं। तो यहाँ पर दोनों चीज़ें कवर हो रही हैं। सबसे पहले तो जो उनका एक्सप्लेनेशन है, जो भी कंटेंट को वो एक्सप्लेन कर रहे हैं वो भी हो रहा है और उसके साथ ही experiment भी परफॉर्म कर रहे हैं ताकि बच्चों को ज़्यादा अच्छे से समझ में आए। तो यहाँ पर हमको दोनों चीज़ का एडवांटेज मिलता है, Lecture method का भी एडवांटेज मिलता है और Demonstration method का भी एडवांटेज मिलता है। Lecture method का ये एडवांटेज है कि हम जो है एक्सप्लेन करते हैं स्टूडेंट को और डेमोन्स्ट्रेशन में हम डेमो देते हैं। तो ये दोनों चीज़ हम Lecture cum Demonstration method में करते हैं। तो अगर ये मेथड हम चूज़ करते हैं तो हमको दोनों मेथड के एडवांटेज मिलते हैं। बात समझ में आ रही है? अब इसका मेन पर्पस क्या है Lecture cum Demonstration method का? तीन मेन पर्पस है, ठीक है। वो चीज़ें ये याद रखनी है। सबसे पहले तो टू कन्वे इंफॉर्मेशन, जो भी इंफॉर्मेशन टीचर के पास है वो टॉपिक को लेकर या वो सब्जेक्ट को लेकर, वो टीचर कन्वे करती है अपने स्टूडेंट को, ठीक है। Experiment के थ्रू हम क्या करते हैं, इंफॉर्मेशन को कन्वे करते हैं। तो ये पहला पर्पस है। Second is to generate understanding. Experiment अगर हम कोई भी परफॉर्म करेंगे स्टूडेंट के सामने तो उनको ज़्यादा अच्छे से वो चीज़ समझ में आती है, क्योंकि वो अपनी आँखों से वो सब देखते हैं टीचर को करते हुए, ठीक है। तो उनको ज़्यादा अच्छे से वो चीज़ें क्लियर होती है कि कैसी चीज़ क्या है, कैसी दिखती है, तो समझ में आती है उनको, बेहतर लर्निंग होती है वहाँ पे। Third is to stimulate interest. जब वो कोई भी apparatus देखते हैं तो उनके अंदर ऑटोमेटिकली इंटरेस्ट पैदा होता है। कोई भी ऑब्जेक्ट्स देखते हैं, रियल ऑब्जेक्ट्स देखते हैं तो उनके अंदर इंटरेस्ट पैदा होता है, जो उनकी लर्निंग को बहुत ही मज़ेदार बनाता है। तो ये तीनों ही इसका पर्पस है Lecture cum Demonstration method का। और here the student see the actual apparatus in operation. यहाँ पर स्टूडेंट को अपनी आँखों से रियल ऑब्जेक्ट्स देखने मिलते हैं, एक्चुअल apparatus देखने मिलते हैं, जो उनको बहुत ही अच्छा लगता है देखना। Confucius का एक बहुत ही ब्यूटीफुल कोट है जो हम इस मेथड से रिलेट कर पाएंगे, और वो ये है कि I hear and I forget, I see and I remember, I do and I understand.
मतलब अगर मैं सुनूंगा तो मैं भूल जाऊंगा, अगर मैं देखूंगा तो मुझे याद रहेगा, और अगर मैं खुद करूंगा तो मतलब मुझे समझ में आएगा। अब यहाँ पर स्टूडेंट की बात हो रही है, ठीक है। स्टूडेंट अगर कोई भी चीज़ सुनता है, कोई भी लेक्चर सुनता है तो उसको आ, मतलब मैक्सिमम टाइम ये होता है कि वो भूल जाता है, ठीक है। और अगर वो देखता है अपने, अगर टीचर को experiment परफॉर्म करते देखेगा या डेमो देते हुए देखेगा या रियल ऑब्जेक्ट्स देखेगा, जैसा कि हम Lecture cum Demonstration method में करते हैं, अगर वैसा होगा तो वो चीज़ उसको याद रहेगी। और अगर वो खुद परफॉर्म करेगा, खुद वो apparatus टच करेगा और उस पर खुद ही experiment भी करेगा तो उसको ज़्यादा अच्छे से वो चीज़ समझ में आएगी और अंडरस्टैंड वो चीज़ को करेगा, ठीक है। तो ये कन्फ्यूशियस ने कहा था, ये चाइनीज़ फिलोसोफर है जिन्होंने ये चीज़ कही थी। तो Lecture cum Demonstration में क्या होता है, I see and I remember, मतलब मैं देखूंगा तो मुझे याद रहेगा। तो इसलिए हमको स्टूडेंट के सामने कोई भी कंसेप्ट अगर हम एक्सप्लेन कर रहे हैं तो बेटर है हम उनको डेमो दें, तो डेमो से उनको ज़्यादा अच्छे से चीज़ें समझ में आती है और बहुत ही ज़्यादा देर तक उनको याद रहती है। अब Lecture cum Demonstration method के हम कुछ स्टेप्स देख लेते हैं। सबसे पहले आता है प्लानिंग एंड प्रेजेंटेशन। स्टूडेंट के सामने कोई भी चीज़ प्रेजेंट करने से पहले उसकी प्लानिंग करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अब प्लानिंग किस चीज़ की, तो सबसे पहले आता है सब्जेक्ट मैटर। सब्जेक्ट मैटर का प्लान करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम कौन सा सब्जेक्ट स्टूडेंट को पढ़ाने जा रहे हैं और वो सब्जेक्ट में हम कौन सा मैटर उनको एक्सप्लेन करने जा रहे हैं और कौन सा कंसेप्ट उनको बताने जा रहे हैं, इस चीज़ की प्लानिंग करना। Second, lesson planning. अब हमने सब्जेक्ट तो देख लिया कि हमारा ये सब्जेक्ट है, ठीक है। अब उस सब्जेक्ट में लेसन देखना और वो लेसन में भी बहुत सारे topics और सब topics होते हैं, तो उसमें से भी कोई परफेक्ट टॉपिक चूज़ करना कि आज हमको इतना सिखाना है इतने लेक्चर में, मतलब आज के लेक्चर में हमको इतना ही पार्ट सिखाना है, पूरा लेसन लेके मतलब नहीं है, स्टूडेंट को समझ में नहीं आएगा। तो उतना ही लीजिए जितना स्टूडेंट को एक लेक्चर में समझ आ जाए, ठीक है। तो लेसन प्लान करना बहुत ज़रूरी है और ये भी देखना कि हमको कौन से प्रिंसिपल उसमें एक्सप्लेन करने हैं, वो टॉपिक से रिलेटेड कौन सा प्रिंसिपल हमको स्टूडेंट को एक्सप्लेन करना है, कौन सा चीज़ experiment करके दिखाना है, कौन सी चीज़ डेमोन्स्ट्रेट करना है उनके सामने, और कौन से टाइप के क्वेश्चन उनसे पूछने हैं ड्यूरिंग experiment और बिफोर और आफ्टर experiment. तो ये भी चीज़ प्लान करके रखना, ये सब लेसन प्लानिंग में ही आता है।
और अपने क्वेश्चन को सिस्टमेटिक वे में हमें पूछना है स्टूडेंट से, ताकि उनको उनका टॉपिक जो है आसानी से क्लियर हो। फिर आता है रिहर्सल ऑफ experiment, मतलब हम जो स्टूडेंट के सामने experiment परफॉर्म करने जा रहे हैं उसको टीचर को चाहिए कि वो पहले से ही रिहर्स करके रख ले, मतलब पहले टीचर खुद ही एक बार कर ले ताकि उसको कोई भी डाउट्स ना हो और स्टूडेंट के सामने परफॉर्म करते वक्त उसको कोई भी हिचकिचाहट ना हो और उसके अंदर कॉन्फिडेंस हो। टीचर के अंदर खुद के अंदर भी कॉन्फिडेंस होना ज़रूरी है, ठीक है। फिर आ जाता है collection and arrangement of apparatus, मतलब अगर हमें जो है हमारा ज़्यादा बड़ा टॉपिक है या ज़्यादा बड़ा experiment है तो हमें चाहिए कि हम apparatus को पहले ही कलेक्ट करके रख ले और अरेंज करके रख ले, ताकि हमारा बीच में जो है लेक्चर के बीच में डेमोन्स्ट्रेट करते वक्त टाइम वेस्ट ना हो अरेंजमेंट करने के लिए, है ना। हम वहाँ पर एक्सप्लेनेशन को टाइम देंगे और डेमोन्स्ट्रेशन को टाइम देंगे, ना कि अरेंजमेंट को। तो ये चाहिए कि हम पहले करके रख ले। तो एक टीचर जब भी डेमोन्स्ट्रेट करने जा रही है लेक्चर देते हुए तो वो apparatus को भी अरेंज करके रख ले और कलेक्ट करके रख ले। तो ये सारी चीज़ें हमको प्लानिंग और प्रेजेंटेशन में ध्यान रखनी है। तो सबसे पहले क्या था, सब्जेक्ट मैटर, सेकंड क्या क्लियर होना चाहिए, लेसन प्लानिंग, थर्ड क्या था, rehearsal of experiment, and fourth था collection and arrangement of apparatus. अब बढ़ते हैं सेकेंड स्टेप की तरफ। सेकेंड स्टेप है हमारा Introduction ऑफ लेसन, मतलब लेसन का सही Introduction देना हमें ज़रूरी है। कैसे टीचर Introduction दे सकती है? कुछ मोटिवेट करके सबसे पहले तो शुरू करना चाहिए अपना लेसन। कोई पर्सनल एक्सपीरियंस आप शेयर कर सकते हो स्टूडेंट के साथ, कोई इंसिडेंट बता सकते हो उसको, कुछ अच्छा एक्सपीरियंस बता दो उस लेसन से रिलेटेड या उस टॉपिक से रिलेटेड कुछ अपना एक्सपीरियंस शेयर करो, ठीक है। तो उससे क्या है, लेसन को एक बहुत ही बेस्ट स्टार्ट मिलता है और बच्चे जो हैं बहुत ही टीचर की बातों को फिर अटेंटिव होकर सुनते हैं और ध्यान लगाकर उस चीज़ को सुनते हैं जब टीचर ऐसा करती है तो। अब बहुत सारे वेज है और बहुत सारे मेथड्स होते हैं जो है Introduction देने का अपने लेसन के बारे में। हर एक टीचर अलग-अलग वेज फॉलो करती है, सबका अपना अपना मेथड होता है, ठीक है। हम इसको B.Ed में सेट इंडक्शन भी बोलते हैं। जो हम सेट इंडक्शन करते हैं ना, तो वो ही है Introduction ऑफ लेसन। कोई क्वेश्चन आंसर से शुरू करता है, कोई क्विज से, या कोई गेम से, कोई बच्चों के पर्सनल एक्सपीरियंस से शुरू करता है, ठीक है। या टीचर खुद अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करती है, या स्टूडेंट के इन्वायरमेंट के भी बारे में बात करके हम लेसन को जो है शुरू कर सकते हैं। कोई स्टोरी सुना के हम लेसन को शुरू कर सकते हैं, या कोई भी सिंपल एक्सपीरियंस हम उनके सामने शेयर कर दें तो उससे भी हम अपना लेसन शुरू कर सकते हैं। तो ये हम पर है कि हम अपने लेसन को कितना इंटरेस्टिंग बनाते हैं, एक बेहतरीन स्टार्ट दे के, मतलब Introduction करवा के लेसन का, ठीक है। अब थर्ड स्टेप की तरफ बढ़ते हैं।
थर्ड स्टेप है presentation of the subject matter. अब हमने प्लानिंग कर ली, Introduction कर दिया लेसन का, अब हमको क्या करना है, सब्जेक्ट मैटर को स्टूडेंट के सामने प्रेजेंट करना है, तो वो कैसे करें। सबसे पहले तो हमारे क्लासरूम में बहुत सारे स्टूडेंट होते हैं, वही क्लासरूम में आपको स्लो लर्नर भी मिलेंगे, वही क्लासरूम में आपको ब्राइट स्टूडेंट भी मिलेंगे और वही क्लासरूम में आपको डिसेबल्ड लर्नर भी मिलेंगे और जो है पर्सन विथ डिसेबिलिटीज़ भी मिलेंगे, मतलब डिसेबल्ड लर्नर। तो हर एक स्टूडेंट हमको अपने class में हो सकता है देखने को मिले, तो हमको हर एक स्टूडेंट के इंटरेस्ट को कंसिडर करना है, हर एक के लर्निंग नीड्स को कंसिडर करना है और फिर उस हिसाब से हमको हमारा सब्जेक्ट और जो भी मैटर हम पढ़ाने जा रहे हैं उसको प्रेजेंट करना है, ताकि हर एक को सेटिस्फैक्शन मिले और समझ में आए उनको उनका टॉपिक। फिर बीच बीच में क्वेश्चन भी जो है पूछना चाहिए टीचर को, ताकि टीचर को भी ये समझ में आए कि जो भी मैं पढ़ा रही हूँ वो स्टूडेंट को समझ रहा है या नहीं समझ रहा। तो क्वेश्चन पूछते रहना चाहिए मिडल में, फैक्ट्स बताते रहना चाहिए जब भी आप अपना लेसन एक्सप्लेन कर रहे हो, तो उससे क्या होता है बच्चों की नॉलेज भी बहुत ज़्यादा बढ़ती है। जब वो फैक्ट्स सुनते हैं और प्रिंसिपल सुनते हैं तो उनको उनकी लर्निंग में और मज़ा आता है और वो और ज़्यादा इंटरेस्ट के साथ अपने टीचर को सुनते हैं। उसके बाद में जो भी आप एक्सप्लेन कर रहे हो, टीचर को ये हमेशा ध्यान में रखना चाहिए कि लैंग्वेज जो भी यूज़ कर रही है टीचर वो बहुत ही ज़्यादा सिंपल हो और क्लियर हो। अगर लैंग्वेज बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होगी, डिफ़िकल्ट होगी, समझ में ही नहीं आएगी स्टूडेंट को, तो ऐसी लैंग्वेज का कोई भी मतलब नहीं है जो स्टूडेंट को समझ में ही नहीं आ रहा है। ठीक है, तो आप कोई भी लैंग्वेज यूज़ करें, चाहे हिंदी हो, मराठी हो, इंग्लिश हो, बस ये है कि सिंपल हो और बच्चों को वो समझ में आए। तो सिंपल और क्लियर लैंग्वेज का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फोर्थ स्टेप की बात करते हैं अब। सो फोर्थ आ जाता है एक्सपेरिमेंटेशन। अब टीचर experiment परफॉर्म करने जा रही है अपने स्टूडेंट के सामने, तो जब भी हम experiment परफॉर्म करें तो ये ध्यान में होना चाहिए कि डेमो एकदम क्लियर होना चाहिए, मतलब डेमोन्स्ट्रेशन एकदम क्लियर होना चाहिए, कन्विंसिंग होना चाहिए कि बच्चों को समझ में आए वो टॉपिक, और बहुत ही ज़्यादा स्लो भी नहीं होना चाहिए और बहुत ही ज़्यादा फास्ट भी नहीं होना चाहिए, बच्चों के हिसाब से चलने चाहिए, चलना चाहिए, जैसा उनको समझ में आ रहा है वैसा। जो भी टेबल पे आप डेमो अपना एक्सप्लेन कर रहे हो, experiment कर रहे हो, वो बहुत ही ज़्यादा क्लीन होना चाहिए। तो उससे क्या है, बच्चों को कन्फ्यूजन नहीं होता है कि टीचर अब कौन सा apparatus यूज़ करने वाली है, कौन सा चूज़ करेगी। ठीक है, हर एक प्रॉपर अरेंजमेंट होना चाहिए apparatus का, और हर एक apparatus टीचर एकदम से ना डिस्प्ले कर दे, एक एक करके जो है स्टूडेंट के सामने रखे। तो एक एक करके जब हम स्टूडेंट के सामने रखते हैं तो हम उसका नाम भी बता सकते हैं, उसको यूज़ कैसे करते हैं, तो वो चीज़ें भी क्लियर होती रहती हैं जब हम experiment करते हैं। तो तो हर एक apparatus को साथ में ना दिखाते हुए एक एक करके दिखाएंगे तो बच्चों को ज़्यादा अच्छे से समझ में आता है और नाम भी वो apparatus के जो है वो सेट के याद रहते हैं उनको। फिर नेक्स्ट आ जाता है black board work. Black board work भी इसके साथ ज़रूरी है क्योंकि अगर हम प्रिंसिपल कुछ बताने जा रहे हैं तो मेन प्रिंसिपल हम ब्लैक बोर्ड पे लिख सकते हैं, ठीक है। या फिर कोई रिज़ल्ट हमारा है, इंपॉर्टेंट रिज़ल्ट है, तो वो भी हम ब्लैक बोर्ड पे लिख सकते हैं। ब्लैक बोर्ड पे अगर हम स्केच बनाना चाहते हैं या कोई हमारा डायग्राम है हमारे टॉपिक से रिलेटेड, तो वो भी हम बना सकते हैं और लिख सकते हैं, फिर बच्चे कॉपी कर सकते हैं, तो उनको वो चीज़ फिर कॉपी करने में आसानी होती है। तो टीचर ब्लैक बोर्ड का भी यूज़ करती रहे। तो जो भी इम्पोर्टेंट प्रिंसिपल है और जो भी इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं वो टीचर को ब्लैक बोर्ड पे लिखना चाहिए और ब्लैक बोर्ड वर्क भी इससे जो है हमारा कंप्लीट हो जाता है। फिर नेक्स्ट आ जाता है सुपरविजन। अब हमने ब्लैक बोर्ड वर्क कर लिया, experiment परफॉर्म कर लिया, प्रेजेंटेशन कर दिया, Introduction कर दिया, सब कर दिया हमने। अब हमको करना है सुपरवाइज। सुपरवाइज मतलब हमको स्टूडेंट को देखना है कि बच्चों को हमने जो समझाया वो समझा, वो ब्लैक बोर्ड पे जो जो भी चीज़ें, जो भी रूल्स और जो भी प्रिंसिपल लिखे हैं या जो भी रिजल्ट लिखा है वो प्रॉपर लिख रहे हैं या नहीं, या जो भी डायग्राम या स्केचेस ड्रॉ किया है टीचर ने वो प्रॉपर वो ड्रॉ कर रहे हैं या लेबलिंग प्रॉपर कर रहे हैं या नहीं। तो ये चीज़ का ध्यान रखना टीचर का काम है। टीचर को सुपरवाइज़ करना चाहिए बच्चों को और देखना चाहिए कि वो सही से कॉपी कर रहे हैं कि नहीं। अगर वो कॉपी करते हैं तो बाद में उनको लेसन रिवाइज़ करने के लिए वो चीज़ आसानी रहेगी। तो टीचर का सुपरविजन भी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है स्टेप में। अब इस मेथड के Advantages देख लेते हैं। तो सबसे पहला है, this method involves active participation on the part of both the teacher and the student. मतलब यहाँ पे दोनों का पार्टिसिपेशन बहुत ही एक्टिव होता है क्योंकि टीचर डेमोन्स्ट्रेट कर रही है तो वहाँ पर टीचर का पार्टिसिपेशन भी लगता है और स्पीच देने में भी उसका पार्टिसिपेशन लगता है। और स्टूडेंट जब apparatus देखते हैं और जो भी ऑब्जेक्ट्स देखते हैं तो वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा एक्टिव हो जाते हैं और एक्टिवली रिस्पॉन्स देते हैं, तो यहाँ पर उनका भी पार्टिसिपेशन एक्टिव हो जाता है। तो यहाँ पर दोनों ही जो है बहुत ही ज़्यादा एक्टिव होते हैं और एक्टिवली पार्टिसिपेट करते हैं, ठीक है। Second is leads the student from concrete experiences to abstract concept. मतलब ये जो मेथड है Lecture cum Demonstration method, वो बच्चों को लेके जाता है concrete से abstract की तरफ। अब जो भी हम अपने डेमोन्स्ट्रेशन में जो भी ऑब्जेक्ट यूज़ करते हैं वो क्या है, concrete ऑब्जेक्ट्स है। और concrete ऑब्जेक्ट यूज़ करके हम बच्चों को क्या बताना चाहते हैं, abstract कंसेप्ट के बारे में। तो इस तरीके से ये concrete टू abstract जाता है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे कि अब टीचर पढ़ाने जा रही है टाइप्स ऑफ मैग्नेट के बारे में। तो अब मैग्नेट के टाइप्स बताने के लिए टीचर ने अपने साथ बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स कैरी की है, बहुत सारे जो है शेप्स कैरी की है मैग्नेट के, ठीक है। अब ये सब क्या है, concrete थिंग्स है, बच्चे मतलब देख सकते हैं, छू सकते हैं, तो इसको बोलते हैं concrete थिंग्स। अब टीचर ये दिखा के बच्चों को क्या बताना चाहती है कि कैसे मैग्नेट के अलग-अलग टाइप्स होते हैं और वो दिखते कैसे हैं, ठीक है। तो ये हुआ abstract कंसेप्ट। तो इस तरीके से टीचर concrete टू abstract बच्चों को लेके जाती है और उनकी लर्निंग इस तरीके से concrete टू abstract जाती है। बात समझ आई? Next is saves time and energy, मतलब ये टाइम भी बचाता है और एनर्जी भी बचाता है, क्योंकि टीचर को ज़्यादा टाइम ना लगे abstract कंसेप्ट को एक्सप्लेन करते वक्त, इसलिए टीचर क्या करती है, concrete चीज़ों का यूज़ करती है। तो उससे क्या होता है, बच्चों को भी समझ में आता है और टीचर की भी एनर्जी और टाइम वेस्ट नहीं होता, ठीक है। तो यहाँ पर उसका जो है लेसन भी कवर हो जाता है, बच्चों को समझ भी आ जाता है और टाइम और एनर्जी भी बचता है, सेव होता है। नेक्स्ट है useful for all types of student, also promote useful discussion. मतलब ये हर एक स्टूडेंट के लिए यूज़फुल है, चाहे वो स्लो लर्नर हो, ब्राइट स्टूडेंट हो, कैसा भी स्टूडेंट हो, हर एक स्टूडेंट के लिए ये यूज़फुल होता है और डिस्कशन को भी ये प्रमोट करता है। सपोज स्टूडेंट को कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो वो जब टीचर से पूछता है तो यहाँ पर जो दोनों के बीच में डिस्कशन हो रहा है उसको भी प्रमोट करता है, ठीक है। फिर आ जाता है improve students observational skill and reasoning power. अब यहाँ पर जब बच्चा ऑब्जेक्ट्स को देखता है या apparatus को देखता है तो वो चीज़ को वो ऑब्जर्व करता है, बहुत ही ज़्यादा कीनली ऑब्जर्व करता है कि कौन सी चीज़ कैसे हो रही है, ठीक है। इंटरेस्टिंग बहुत ही बना देता है ये मेथड उनके लर्निंग को। तो यहाँ पर दोनों चीज़ उनकी इम्प्रूव होती है, एक तो ऑब्जर्वेशनल स्किल और दूसरा रीजनिंग पावर। रीजनिंग पावर मतलब उनके अंदर ये एबिलिटी पैदा हो जाती है कि वो लॉजिकल वे में चीज़ों को सोचने लगे और फिर कंक्लूजन निकाल सके या कोई भी जजमेंट बना सके, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ उनकी इम्प्रूव हो जाती है। And last is lecture cum demonstration method is a good strategy to create and maintain interest and zeal of student. मतलब ये मेथड को यूज़ करके हम बच्चों के अंदर इंटरेस्ट भी क्रिएट कर सकते हैं और उनके इंटरेस्ट को मेंटेन भी रख सकते हैं। एंड ज़ील ऑफ स्टूडेंट मतलब जो भी वो बिना थके कोई भी का, काम करते हैं ना, जैसे अगर वो ड्राइंग करते हैं, आपने कभी देखा होगा, तो ड्राइंग करते वक्त या क्राफ्ट करते वक्त वो इतना ज़्यादा इंटरेस्ट के साथ करते हैं कि, कि अगर वो थक भी जाएँ तो वो चीज़ को वो छोड़ते नहीं हैं, मतलब एकदम डिवोशन के साथ काम करना बिना थके, तो वो होता है ज़ील ऑफ स्टूडेंट, ठीक है। तो वो चीज़ को मेंटेन रखता है ये मेथड।
ये थे कुछ Advantages इस मेथड को यूज़ करने का। अब साथ में डिसएडवांटेज भी देख लेते हैं कि इसके Disadvantages क्या है ये मेथड के। सबसे पहला, it is not always possible to hold students attention while using this method. मतलब ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हम ये मेथड को यूज़ करें और इसको यूज़ करने से हम स्टूडेंट के अटेंशन को हमेशा ही अपनी तरफ खींच लें, क्योंकि हम उनके सामने ऑब्जेक्ट प्रेजेंट कर रहे हैं और apparatus रख रहे हैं। तो ये जब apparatus देखते हैं स्टूडेंट या जो भी हमारे लर्नर है वो apparatus देखते हैं तो उनके अंदर बहुत ही ज़्यादा क्यूरियोसिटी पैदा होने लगती है और वो चीज़ को वो ऑब्जर्व करने लगते हैं, वहाँ उनका ध्यान चला जाता है rather than teachers explanation. Teacher की एक्सप्लेनेशन पे ध्यान नहीं जाता, टीचर क्या कंटेंट एक्सप्लेन कर रही है, क्या स्पीच दे रही है, उस पर ध्यान नहीं जाता, बल्कि जो टीच जो टीचर प्रेजेंट करी है और रखी है सामने apparatus यूज़ कर रही है उस पर ध्यान चला जाता है। तो ऐसा ना हो जो है ये मेथड को यूज़ करते हुए, तो टीचर को चाहिए कि वो इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल देती रहे बीच बीच में, ताकि बच्चे लोग का अटेंशन उसकी तरफ आए, या अपने वॉइस को मॉड्यूलेट करते रहे, ठीक है, जैसे पिच को कभी हाई करे कभी लो करे, ठीक है। तो मॉड्यूलेशन ऑफ वॉइस भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है टीचर का, एक ही वॉइस में ना एक्सप्लेनेशन दे टीचर। और फिर आ, कुछ कमेंट्स भी कर सकती हैं, कुछ ह्यूमरस कमेंट टीचर ऐड कर सकती है, तो इससे क्या है बच्चों के अंदर इंटरेस्ट पैदा होता है और वो अटेंशन भी आ, जो है टीचर गेन कर सकती है, ये सब अगर टीचर यूज़ करती है तो। नेक्स्ट आ जाता है lack of opportunity for developing practical ability. अब यहाँ पर बच्चों को अलाउ नहीं होता है कि वो कोई भी चीज़ को छुए, कोई भी सेट को छुए, ठीक है। यहाँ पे टीचर ही सिर्फ सेट को छूती है और एक्सप्लेन करती है, तो यहाँ पर उनको जो है छूने का मौका नहीं मिलता, तो यहाँ पर उनकी प्रैक्टिकल एबिलिटी भी डेवलप नहीं होती है, ये लैक कर जाती है, क्योंकि यहाँ पर उनको सिर्फ देखना है और छूने का जो है अलाउ नहीं है, तो इसलिए ये चीज़ लैक करती है यहाँ पे। नेक्स्ट आ जाता है each and every student may not be very attentive and may not watch the whole experiment properly. अब अगर टीचर बहुत ज़्यादा स्टूडेंट को लेकर जाएगी और जो है ज़्यादा स्टूडेंट का ग्रुप यूज़ करेगी और फिर डेमोन्स्ट्रेट करेगी, तो ऐसा बहुत ज़्यादा होता है कि जो स्टार्ट में स्टूडेंट जो टेबल के पास है सिर्फ उनको ही समझे experiment क्या चल रहा है और किस बारे में बात हो रही है, और जो उनके पीछे हैं उनको ना समझे, ठीक है। विजिबिलिटी इसको बोलते हैं कि हर एक स्टूडेंट देख नहीं पाता है experiment को, और जब उस स्टूडेंट experiment ही देख नहीं पाएगा तो उसको कंसेप्ट भी नहीं समझ में आएगा। तो यहाँ पर ये चीज़ ना हो, इसलिए टीचर को चाहिए कि वो जो है छोटा ग्रुप यूज़ करे डेमोन्स्ट्रेशन के लिए, और अगर लार्ज ग्रुप यूज़ करेगी तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हर एक स्टूडेंट को समझे, बहुत सारे स्टूडेंट को नहीं समझेगा, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट जो है experiment नहीं देख सकते हैं।
फिर नेक्स्ट आ जाता है sometime speed of demonstration is either too fast और too slow and it may create problem. कभी कभी टीचर जो है ईजी समझ के बहुत ही ज़्यादा डेमो डेमोन्स्ट्रेशन को फास्ट कर देती है, तो उससे क्या होता है, बच्चों को ही समझ में नहीं आता कि टीचर क्या समझाना चाह रही है, ठीक है। तो हमेशा बच्चों के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचे कि उनको कितनी स्पीड में समझेगा और वही स्पीड रखे। अगर स्लो स्पीड रखेगी टीचर और एक ही चीज़ को बार बार बोलती रहेगी, रिपीट करती रहेगी, तो वहाँ पर उनको बोर होने लगेगा। तो टीचर को चाहिए ऐसी स्पीड रखे कि बच्चों को समझ में आए और बहुत ही ज़्यादा फास्ट भी ना हो और बहुत ही स्लो भी ना हो, ठीक है, और उनके लिए प्रॉब्लम भी क्रिएट ना हो। तो ये थे Disadvantages. देखते हैं रोल ऑफ टीचर क्या होना चाहिए ये मेथड में, क्योंकि रोल ऑफ टीचर भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो सबसे पहला है the demonstration should be planned and rehearsed well in advance. जो भी टीचर डेमोन्स्ट्रेट करने जा रही है, experiment जो भी परफॉर्म करने जा रही है, टीचर को चाहिए कि वो पहले से प्लान करके रखे और पहले से ही उसका रिहर्सल करके रखे एडवांस में, ठीक है। तो उससे क्या होगा, टीचर के अंदर कॉन्फिडेंस भी आएगा और बच्चों के सामने एक्सप्लेन करते वक्त टीचर फंबल भी नहीं होगी। तो ये हुआ पहला role. Second is the teacher should be clear of the purpose of the demonstration. Teacher should know the aims and objectives of the demonstration. मतलब टीचर को ये चीज़ क्लियर होना चाहिए कि वो किस बारे में पढ़ाने जा रही है, क्या पर्पस है, वो डेमोन्स्ट्रेशन का क्या पर्पस है, क्या एम है, बेसिकली क्या मकसद है उसका वो डेमोन्स्ट्रेट करने का। तो वो चीज़ के बारे में क्लियर होना टीचर को बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Third is, if the teacher does not handle class situation effectively, students can become indisciplined. मतलब जब टीचर डेमो देना शुरू करती है और apparatus को एक एक करके डिस्प्ले करती है, तो यहाँ पर बच्चे बहुत ज़्यादा क्यूरियस हो जाते हैं ये देखने के लिए कि अब आगे टीचर क्या करेगी और ये कैसे क्या होगा, ठीक है। तो यहाँ पर वो बहुत ज़्यादा उनके अंदर क्यूरियोसिटी पैदा होने लगती है, जिसकी वजह से वो इनडिसिप्लिन हो जाते हैं और जो है शोर करने लगते हैं या क्योस बहुत ज़्यादा class में होने लगता है। तो ऐसा ना हो तो टीचर को चाहिए कि class अपनी जो है इफ़ेक्टिवली हैंडल करे और ऐसी सिचुएशन को सही से डील करे, ठीक है। Next is the teacher should conduct question answer session while और after the use of this method. जब भी टीचर ये मेथड को यूज़ करे तो इससे ये मेथड को यूज़ करने से पहले भी क्वेश्चन करे और ये मेथड को यूज़ करने के बाद भी क्वेश्चन करे और हो सके तो बीच में भी क्वेश्चन करे। तो इससे क्या होगा, बच्चे सबसे पहले अटेंटिव होने लगते हैं क्योंकि टीचर क्वेश्चन पूछती है और टीचर को भी क्वेश्चन पूछते वक्त ये समझ में आ जाता है कि कौन से बच्चे की लर्निंग कितनी हुई है और उनको कंसेप्ट जो भी मैं एक्सप्लेन कर रही हूँ या कर रहा हूँ उनको समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा। तो क्वेश्चन आंसर सेशन भी बीच बीच में चलते रहना चाहिए। तो कंक्लूजन यही है इस Method का कि lecture cum demonstration method is a very effective for imparting education and it has positive impact on the student learning and expertise. मतलब ये मेथड को यूज़ करने से हम बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव वे में बच्चों को एजुकेशन दे सकते हैं, एजुकेशन कन्वे कर सकते हैं। जो भी इंफॉर्मेशन हमारे पास है वो हम अच्छे से उन उन तक पहुंचा सकते हैं और बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव इम्पैक्ट होता है स्टूडेंट की लर्निंग पर, क्योंकि उनको समझ में आता है ये चीज़। It is a very suitable method to teach in the high school classes. मतलब बड़े बच्चों को सिखाने के लिए ये मेथड बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होता है। साइंटिफिक एटीट्यूड भी डेवलप होता है क्योंकि as experiments are demonstrated rather than lecturing alone. मतलब हम सिर्फ लेक्चर नहीं देते बल्कि उसके साथ साथ experiment भी परफॉर्म करते रहते हैं। तो यहाँ पर दोनों चीज़ें होती है, इसलिए उनके अंदर साइंटिफिक एटीट्यूड भी डेवलप होता है। सो आई होप आपको आज का सेशन पसंद आया हो और अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल रही हो तो आपको क्या करना है, लाइक करना है ये वीडियो को और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करके नोटिफिकेशन बेल आइकन पे प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाली आगे की सारी वीडियोस की इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे टाइम टू टाइम। ठीक है, और मेन चीज़, कोई और टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए तो अब वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएं। और अगर इसके रिगार्डिंग, ये टॉपिक के रिगार्डिंग अगर आपको कोई भी डाउट हो तो वो भी आप मुझे कमेंट कर सकते हो। नेक्स्ट वीडियो के लिए stay tuned with my channel guys. Thanks for watching.